हेलो दोस्तों, अगर इस तरीके का बिजनेस आप कहीं पे भी स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा इनकम आप जनरेट कर सकते हैं। बिजनेस स्टार्टिंग का अगर बात करें तो आप मिनिमम पच्चीस हजार और मैक्सिमम आप लाखों रुपए आप महीने की आमदनी कर सकते हैं इस तरीके का बिजनेस। इस बिजनेस को आप कहीं पे भी स्टार्ट कर सकते हैं, चाहे आप एक छोटे से गांव में, चाहे आप गांव से रिलेटेड एक मार्केट में आप खोल सकते हैं, या फिर सिटी एरिया में आप सिटी के मोहल्ले में आप खोल सकते हैं, कहीं पे भी खोल सकते हैं। इस बिजनेस का हंड्रेड परसेंट डिमांड होता है। वो दोस्तों वो बिजनेस है General Store और stationery store. दोनों स्टोर इस वजह से क्योंकि स्टेशनरी के भी सारे आइटम जो कि वो जनरल में ही आते हैं, ठीक है, और General Store के बहुत सारे आइटम जो किराने स्टोर के भी आइटम होते हैं। लेकिन आपको समझना होगा कि आपको क्या-क्या नहीं रखना होगा इस वीडियो में, सबसे पहले वो जानिएगा। General Store में खास तौर से खुला आइटम जो तौलने वाला होता है, जैसे कि खुलता तेल, खुलता आटा, खुलता चीनी वगैरह, जो बहुत सारी चीजें होती हैं जो किराने में, जैसे कि ड्राई फ्रूट्स वगैरह होते हैं, बहुत सारे मसाले होते हैं, वो सारी चीजें छोड़ के बाकी सब General Store में आता है। वो प्रोडक्ट जो कि पैक होता है, ठीक है, उठाया और आपने दे दिया, ना आपको किसी भी कांटे की जरूरत है, ना ही किसी चीज को आपको प्लास्टिक में रख के पैक करने की जरूरत है। मोटे तौर पे आप समझ लीजिए वो सारे आइटम General Store के होते हैं। तो किराने आइटम, किराने स्टोर के भी बहुत सारे आइटम पैक होते हैं, बट आपको वो सारी चीजें नहीं रखनी है, क्योंकि अगर वो चीज रखेंगे तो फिर किराना स्टोर का मेल आपको लगाना पड़ेगा। अब General Store और stationery store का आप अगर आप दुकान खोलते हैं तो बहुत ही अच्छी प्रॉफिट मार्जिन इस बिजनेस में है। सबसे पहले इस बिजनेस को अगर आप शुरू कर, शुरू करने के लिए अगर आप सोच रहे हैं तो आप कहीं पे भी इस बिजनेस ये चलता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि गांव में भी खोल सकते हैं, मार्केट में भी खोल सकते हैं, सिटी में भी खोल सकते हैं। जहां पे भी आप खोलेंगे उस पर आपका साइज, रूम का जो साइज होगा और जगह के हिसाब से ये डिपेंड करेगा कि आपका कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा। लेकिन सबसे पहला काम आपको यही करना है कि इस बिजनेस को जब आप शुरू करेंगे तो आपको एक जीएसटी नंबर और एक आपको फूड लाइसेंस, क्योंकि खाने पीने वाली चीज भी General Store पे बिकती है, तो एक General Store पे एक आपका एक जीएसटी नंबर और एक फूड लाइसेंस, दोनों आपके लिए सबसे पहले जरूरी होगा लाइसेंस के नाम पे। दूसरा काम आपको करना होगा इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट भी आप जो करेंगे वो एक से दो लाख रुपए में भी आप कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट भी आप दो तरीके से करेंगे। पहला इन्वेस्टमेंट जैसे कि रैक बनाने में, काउंटर बनाने में, लाइट लगाने में, चेयर रखने में, इन्वर्टर रखने में, और भी जो छोटी मोटी चीजें की जरूरत होती है एक दुकान में, उसे हम सबसे पहले लगाते हैं, क्योंकि वो भाई करना ही करना पड़ेगा। दूसरा इन्वेस्टमेंट होगा स्टॉक। तो अगर रैक, काउंटर ये सारी चीजें अगर बात किया जाए फर्नीचर में, तो ये आप, ए, आप मतलब पचास हजार से एक लाख रुपए में कर सकते हैं, ठीक है। पचास हजार से एक लाख का मतलब कि आप कैस, किस तरीके से बनाना चाहते हैं, कितना खर्चा करना चाहते हैं, इसमें आप पांच लाख भी लगा सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं एक कम बजट लेके चल रहा हूं जिसमें आप बिजनेस को स्टार्ट कर दें। बाकी आपके पास पैसा है तो आप लगा सकते हैं, ठीक है, अपने मन से बना सकते हैं। दूसरा काम स्टॉक करने में होगा। स्टॉक में भी आप पचास हजार से अगर एक लाख का माल आप भरते हैं तो आप दुकान को अच्छे से चला सकते हैं। मोटे तौर पे अगर हम पकड़े तो डेढ़ से दो लाख रुपए अगर आपके पास है तो इस बिजनेस को कहीं पे भी आप शुरू कर सकते हैं।
अब सबसे बड़ा काम ये करना है कि सारा काम करने के बाद सामान कहाँ से खरीदेंगे। सामान आप अपने लोकल होलसेलर से खरीदेंगे। बहुत ऐसे होलसेलर आपके मार्केट में आपके नज़दीक में मिल जाएंगे जो बहुत सारी कंपनियों का डिस्ट्रीब्यूशनशिप लिए रहते हैं और बहुत उनके पास स्टॉक किए रहते हैं प्रोडक्ट जो आपको अच्छे प्राइस में दे देंगे, क्योंकि उनके पास रिटेलर ही जाते हैं सामान खरीदने के लिए। तो आप अपने लोकल से खरीदारी करें ताकि जब भी आपका समय, समा, कोई भी सामान खत्म हो आप जल्दी से जाके वहां पे लेके आ सकें, ठीक है। क्योंकि आपके पास कम पूंजी है तो ज़्यादा स्टॉक आप नहीं कर पाएंगे, इस वजह से आप हमेशा नज़दीकी होलसेलर से जाएं। अगर आपका कोई प्रोडक्ट बहुत अच्छा बिक रहा है तो उस प्रोडक्ट के जो डिस्ट्रीब्यूटर है उनसे आप पेटी में खरीदारी करें, तब आपको प्रोडक्ट थोड़ा सस्ता पड़ेगा और कंपटीशन है इस वजह से आप सस्ते में उस प्रोडक्ट को बेच पाएंगे। इसके बाद दोस्तों बात आती है कि इस बिजनेस में हम कितना फायदा कर सकते हैं। अगर इस बिजनेस में मोटे तौर पे देखा जाए तो कम से कम 10% और मैक्सिमम 20% तक 25% तक की मार्जिन होती है। यानी ऑन एवरेज अगर निकाल लिया जाए, लमसम अगर लेके चला जाए तो 10 से 15% की मार्जिन होती है। अगर आप जनरल स्टोर या फिर general Store और स्टेशनरी दोनों स्टोर अगर आपने खोला है तो मिनिमम हम मान के चलते हैं कि 10 से 15% मार्जिन होगी। हालांकि एकदम कम कम में ही मान के चले तो 10% मार्जिन कहीं नहीं गई। यानी अगर आप दिन के दस हज़ार रुपये की सेल करते हैं तो एक हज़ार रुपये आप डेली कमा सकते हैं। हालांकि दस हज़ार की सेल बहुत ज़्यादा नहीं होती। अगर आपके पास बहुत सारे वैरायटी हैं, अच्छी जगह पे, अच्छे लोकेशन पे, आपका बात व्यवहार अच्छा है, कस्टमर के प्रति आपका अच्छा व्यवहार है, तो आप बहुत ही अच्छी तरीके से दस हज़ार रुपये की डेली की सेल कर सकते हैं। यानी हज़ार रुपये डेली आप कमा सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि इस बिजनेस को आप शुरू करेंगे तो पहले ही महीने में आप दस हज़ार रुपया दिन के आप करने लगेंगे, थोड़ा समय लगेगा क्योंकि बिजनेस का प्रचार प्रसार आपको मार्केटिंग अच्छे से करनी है, लोगों को बताना है कि भाई ये चीज दुकान हमने खोला है, क्या आप नया कर रहे हैं, क्या आप यूनिक कर रहे हैं, मार्केटिंग आपको अच्छे से करनी होगी, ठीक है। और आजकल तो डिजिटल जमाना है दोस्तों, आजकल तो सब लोग जान जाते हैं कि आप क्या करने वाले हैं, ठीक है। तो लोगों से जुड़े रहिए। इस तरीके से करेंगे तो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके पास आएँ। आप ये सोचिए किस तरीके से मार्केटिंग करें, क्या चीज़ हम उन्हें आकर्षित करें, कौन कुछ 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 यूनिक प्रोडक्ट भी रखें जिससे कस्टमर आकर्षित हो और हमारी दुकान पे आए और हमें अच्छी प्रॉफिट हो। अगर आपका बिजनेस थोड़ा सा अच्छा चलने लगा तो आप जीएसटी पे लोन भी ले सकते हैं। किसी भी आप नज़दीकी, जब आपका बैंक जहाँ पे होगा वहाँ पे आप जाएंगे, आप अगर उसको अपनी दुकान दिखाएंगे, अपना रजिस्ट्रेशन दिखाएंगे तो आप आराम से उससे पचास हज़ार से लेकर पाँच लाख तक लोन ले सकते हैं। अगर आपका धंधा अच्छा चल रहा है और पैसे की वजह से आपको लग रहा है कि हम और भी पैसा अगर इसमें डालते हैं तो और अच्छी इनकम कर सकते हैं, तो आप लोन लेके बिजनेस को और भी एक्सपेंड कर सकते हैं। लेकिन लोन तब लीजिएगा जब आपका बिजनेस अच्छा चलने लगे, यानी कम से कम महीने में तीस हज़ार चालीस हज़ार आप कमाने लगे, तब जाके आप लोन लीजिएगा, उससे पहले नहीं लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो बर्डन बहुत ज़्यादा ले लेते हैं अपने ऊपर, बिजनेस को अभी अपने सीख ही नहीं पाए कि कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, और पहले ही लोन ले लेते हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और लोन का जो टेंशन होता है उसकी वजह से वो बिजनेस भी नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो जब आप बिजनेस में स्टेबल हो जाइए कि हाँ भाई ये तो इतनी इनकम हम कर ले रहे हैं कि हम लोन का लोन भी चुका देंगे और प्लस जो भी ब्याज होता है वो आसानी से आप दे सकते हैं, ठीक है। और उससे ज़्यादा तो आप कमा लेंगे, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको समझ में आई होगी कि अगर आप इस तरीके का बिजनेस करते हैं तो आप कितना अच्छा प्रॉफिट मार्जिन कर सकते हैं, अपना खुद का व्यवसाय कर सकते हैं, अपने मालिक खुद के बन सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर आपका कोई सवाल है इस बिजनेस से रिलेटेड तो आप कमेंट जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।